क्या आपने कभी सोचा है जिन पटाखों को हम फोड़ते हैं, आखिर उन्हें किन चीजों से बनाया जाता है? क्या आपने किसी ऐसे आइलैंड के बारे में सुना है जो रहते रहते गायब हो गया हो और एक ऐसा त्योहार जिसमें कब्र से गड़े हुए मुर्दों को निकालकर उन्हें नए कपड़े पहनाकर तैयार किया जाता है? आखिर ऐसा करने की वजह क्या है? ऐसा प्लेनेट जहाँ जीवन संभव हो? देखने के लिए बने रहिए हमारी आज की इस वीडियो के साथ अंत तक। इंडोनेशिया में एक ऐसा त्योहार मनाया जाता है जिसके बारे में जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। सुलावेसी आइलैंड पर रहने वाले टोराजा जनजाति के लोग हर साल अपने परिवार के मरे हुए सदस्यों को कब्र से निकालकर उन्हें फिर से नए कपड़े पहनाकर तैयार करते हैं और फिर उन्हें माँ नेने नाम के इस त्योहार के जश्न में शामिल करते हैं। टोराजा जनजाति के लोगों का मानना है कि मृत्यु के बाद भी इंसान की आत्मा अपने परिवार के साथ ही रहती है, इस वजह से उसके शरीर की देखभाल करना जरूरी है। इस जनजाति में जब किसी की मृत्यु होती है तो लाश को दफन करने से पहले उसे केमिकल लगाकर ममी बना दिया जाता है ताकि लाश कब्र में भी खराब ना हो, और फिर इन लाशों को हर साल कब्र से निकालकर मां नेने त्योहार मनाया जाता है। ये बड़ा अजीब है। आपने कई आइलैंड देखे होंगे जो दिखने में बेहद खूबसूरत होंगे, पर मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आपने ऐसा आइलैंड तो नहीं देखा होगा जो चल सकता है या गायब हो सकता है। इस दुनिया में इकलौता ऐसा आइलैंड मौजूद है जो गायब हो सकता है। 1700 में मेक्सिको के गल्फ बीच में एक आइलैंड पाया गया था। इस आइलैंड की खोज होने के बाद इसका नाम इस्ला बर्मेजा आइलैंड रख दिया गया। यह आइलैंड मेक्सिको से 200 मील की दूरी पर था, लेकिन फिर मेक्सिको ने आइलैंड पर कब्जा कर लिया क्योंकि वो वहां मिलने वाले तेल खनिज के लालच में था। हालांकि मेक्सिको के इस सपने पर पानी तब फिरा जब आइलैंड ही गायब हो गया। जी हाँ, जब 2009 में लोग इसे वहां देखने गए तो वो आइलैंड वहां मौजूद ही नहीं था। इसकी मिसिंग रिपोर्ट भी लिखाई गई, इसकी काफी खोज की गई, लेकिन ये आइलैंड कहीं नहीं मिला। कुछ लोगों का मानना है कि इस आइलैंड के गायब होने के पीछे अमेरिका का हाथ था। हालांकि इसका पुख्ता सबूत आज तक मौजूद नहीं है। हमारी पृथ्वी से 20 लाइट ईयर दूर एक ऐसा ग्रह है जिसे कुछ हद तक रहने योग्य कह सकते हैं और वैज्ञानिकों को लगता है कि यहाँ एलियंस के होने की संभावना है। इस ग्रह का नाम ग्लीज 581c है। ये ग्रह हमारी पृथ्वी से काफी अलग है और लाल रंग के तारे का चक्कर लगाता है, इसलिए इस ग्रह पे सभी चीजें लाल रंग की दिखती हैं। सबसे हैरान कर देने वाली बात यह है कि ये ग्रह खुद की एक्सिस पर नहीं घूमता, इसलिए तारे के चक्कर लगाते समय इसका आधा हिस्सा तारे की तरफ रहता है और आधा हिस्सा अंधेरे में रहता है, जिसकी वजह से इस ग्रह पर आधे हिस्से में हमेशा दिन रहता है और आधे हिस्से में हमेशा रात। इसी कारण ग्रह का जो हिस्सा तारे की तरफ होता है उस पर इतनी भयानक गर्मी रहती है कि किसी भी जीव को पल में जलाकर राख कर दे, और डार्क हिस्से में इतनी ठंड रहती है कि वो किसी भी जीव को जमा दे। तो आप ये सोचेंगे कि इस पर जीवन कैसे पॉसिबल है। इस ग्रह का एक हिस्सा ऐसा भी है जो ठंड और गर्मी सहने लायक है, जहाँ पर तापमान जीने के लायक है, और ये बीच वाला हिस्सा इस ग्रह पर पूरे सर्कल की तरह मौजूद है। हमारे वैज्ञानिकों ने इस ग्रह पर बहुत समय पहले कुछ मैसेज भी भेजे हैं और कहा जाता है ये सिग्नल 2029 तक पहुंच जाएंगे। ये बात 2013 की है जब ऑस्ट्रेलिया के कुछ गोताखोरों ने तस्मानियन समुद्र में गोता लगाया, लेकिन थोड़ी देर में उन्हें कुछ ऐसा दिखा कि उन्हें अपनी खुद की आंखों पर यकीन नहीं रहा। उन्हें लचीली पाइप जैसी विशालकाय आकृति दिखी। दरअसल इस विशालकाय जीव का नाम पायरोसोम था, जो सबसे असामान्य समुद्री जीवों में से एक है। ये इतने दुर्लभ हैं कि इन्हें देखने वाले इसकी तुलना इस बात से करने लगते हैं जैसे मानो उन्होंने यूनिकॉर्न देख लिया हो, इसलिए इसे यूनिकॉर्न ऑफ the सी भी कहते हैं। इनकी लंबाई 90 फीट तक जा सकती है। पाइप जैसी शारीरिक बनावट वाला ये जीव एक प्राणी नहीं होता, बल्कि इसकी पाइप नुमा आकृति के अंदर कई सारे पायरोसोम का घर होता है। पायरोसोम का आकार जितना बड़ा होगा, उतनी ही बड़ी कॉलोनी होगी। ये कॉलोनी के अंदर ही अपने बच्चे को पैदा करते हैं और धीरे धीरे अपनी कॉलोनी को बढ़ाते जाते हैं। जरा सोचिए, अगर मगरमच्छ और डायनासोर का बच्चा हो सका तो वो कैसा दिखेगा। कैप्रोसुशस नाम का ये जीव बिल्कुल वैसा ही दिखता था। दिखने में ये जीव किसी बड़े मगरमच्छ की तरह दिखता है, लेकिन इसकी टांगे डायनासोर की तरह लंबी हो गई थी। हमें तो इस बात का शुक्र मनाना चाहिए कि मगरमच्छों को कुदरत ने तेज रफ्तार नहीं दी है, लेकिन कई साल पहले ऐसा बिल्कुल था और कैप्रोसुशस इस चीज का सबूत है। ये जीव आकार में इक्कीस फीट तक होता था और इसके जबड़े और दांत मगरमच्छ से भी ज्यादा ताकतवर थे। अगर ये जीव आज जिंदा होता तो एक ऐसा मगरमच्छ होता जिसे आप दूर से देखकर भी भाग नहीं पाते, क्योंकि इसकी लंबी टांगों की वजह से ये काफी तेज भाग सकता था, जो कि एक इंसान को पकड़ने के लिए काफी आसान था। अगर आप इस जीव के बारे में पहले नहीं जानते थे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। पटाखों के बारे में आपका क्या ख्याल है दोस्तों? आप सभी को पटाखे तो काफी पसंद होंगे और होने भी चाहिए। कहीं ना कहीं आप सब दिवाली में इसे फोड़ते भी होंगे। सबने सुतली बम का नाम तो सुना ही होगा। ये बम उन बमों में से एक है जो फूटने के बाद सबसे जोर से आवाज करता है। आप में से बहुत सारे लोगों ने इसे फोड़ा भी होगा। तो चलिए जानते हैं इन्हें बनाया कैसे जाता है। सबसे पहले कार्डबोर्ड के बक्सों में बारूद को भरते हैं। अब इन बक्सों पर धागा लपेटा जाता है, जिसे हम सुतली कहते हैं। उसे बांध देते हैं। अंदर की बारूद जलकर बाहर निकलने की कोशिश करती है, तब यही सुतली अंदर प्रेशर क्रिएट करती है और उससे काफी जोर का धमाका होता है और शायद इसीलिए बम का नाम सुतली बम रखा गया। बारूद के बक्सों पर सुतली बनने के बाद इन्हें कुछ समय के लिए सूखने के लिए रखा जाता है और इन पर हरा कलर डाला जाता है। फिर इन्हें अच्छे से मिलाया जाता है। ये कलर कुछ ही घंटों में सूख जाता है। इसके अंदर होल करके धागे और फ्यूज को अंदर घुसा दिया जाता है, जो जलकर बम को फोड़ने में मदद करता है। और फिर इसके ऊपर लेबल लगाते हैं जो फ्यूज को पकड़े रखता है और इसे डब्बे में पैक कर बेचने के लिए बेच दिया जाता है। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही कुछ धमाकेदार Facts के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इस वीडियो का जो पार्ट आपको अच्छा लगा कमेंट्स में जरूर बताइएगा। Good bye.